विद्ना हर्ता श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा तो चले मित्र अब मैं तुम्हें कुछ और गुण, एवं ज्यान से भरे प्राकृतिक उपहारों से परिचित करवाता हूँ, आओ मित्र भंड कुमार, चौथा गुण तुम्हें जल से सीखना है जल के समान, परिस्थिटी के अनरूप स्वयम को किसी भी आकार में ढाल कर, अपने मार्ग की बाधाओं पर विजय पाकर, निरंतर अपने लक्ष की ओर बढ़ना सीखो, और दूसरों की मलिम्ता को दूर कर, उन्हें पवित्र करना भी सीखो सीखूंगा, अवश्य सीखूंगा, कि जैसे जल सभी स्थानों पर पहुन सकता है, तो मलिम्ता भी सवत्र फैल सकती है आओ मित्र ये बढ दूसरों कि बढ़ना भी से को दो मित्र यह को भी सेब दूसरों कि अष्यूंगा, एन्हें लढ़ना अव्यूंग' हुआाद इस्थाव? समलो मित्र मित्र भंड कुमार भलवीत मत हो मैं हूना तुम्हारे सार तुम्हें यहां अगनी से कोई शती नहीं पहुचेगी अपितु एक महत्वपूर्ण सीथ प्राप्त होगी तुम्हें अगनी जिसका स्पर्ष करती है उसे अपनी पावन उर्जा से सुधार कर पवित्र बनाती है क्योंकि जो जल में नहीं घुलता वायू से प्रभावित नहीं होता उसे एक मात्र अगनी ही अपने भीतर समाहित कर नवीन रूप प्रदान कर सकती है नहीं मित्र आपकी ये सीख भी उचित नहीं क्योंकि अगनी तो यहीं सिखाती है कि जो भी तुम्हारे निकटाने का दुसास करे उसे भस्म कर उसका अस्तित्व ही मिठा दो चले मित्र चलो मुझे आशा है कि अब तुम अच्छाई का ग्यान प्राप्त कर अच्छाई और बुराई में भेद कर सकोगे और अपने जीवन में सदा अच्छाई का पालन करोगे अच्छाई और हमारे महानाई चिंता मत कीजे मित्र मैं आपके सी भली बानती समझ गया हूँ मैं आपको वचन देता हूँ कि उन सीखों का पालन में अवश्य करूँगा किन्तु यदि कुछ नहीं समझ सका तो चलता है ना और वैसी पर जब उदर भोजन से रिक्त हो तो कहां पून बास समझ आती है ओ हां भोजन मैं ये कैसे बूल गया कि तुमने अभी तक तो कुछ खाया ही नहीं है वहाँ देखो मित्र वहाँ तुम्हारे लिए परियाब ताहार है रंग कुछ हरा अवश्य है किन्तो उसका स्वात अत्यान तो तम होगा अहार स्वाधिश्ट अवश्य होगा ये और मुझे इसके हारे रंग से कोई समस्या नहीं है मुझे तो ये अत्यान रसभरा भी प्रतीत हो रहा है तो फिर प्रतीक्षा क्यों करें वैसे भी वो वरिक्ष से प्रतक होने ही जा रहा है तो उसे शीग्र प्राप्त करना चाहिए हमें मित्र मैंने से प्राप्त कर लिया कहा गया ये मैंने से अपे कानल सक्राप्त करें मित्रीक्षा करें कि अप्राप्त कर दो रहा है कि कि अचान वे डिट रहा है व कर दो रहा है झाल अ कि आप ऐसे क्यों देख रहे हैं मुझे मैंने तो अपना अहार ही प्राप्त किया कि तुम्हें ग्याति है तुमने क्या किया है मेरे द्वारा दे गई सभी सीखों के विरुद्ध जाकर निर्दैता से एक निर्दोष जीव की हत्या कर उसे निगल लिया तुमने यह क्या किया तुमने भंड कुमार आप उससे क्रोधित क्यों हो रहे हैं मित्र जैसे आपको य हरे और लाल आम के फल भाते हैं वैसे ही मुझे वो हरे और लाल पक्षी तो चलता है ना नहीं नहीं चलता है कि ऐसे निर्दोष जीब की हत्या करना सर्वता पाफ है कि तो अपने ही तो सीखती थी कि मैं इस अलंज ब्रमान का भाग हूं और उसी प्रकार इसमें जो भी है वो मेरा भाग है सब एक ही है तो यदि मैंने अस पक्षी को अपना अहार बना लिया तो क्या बुरा किया अपने ही एक भाग का बोजन किया मैंने वो पक्षी ब्रम्भान का एक सजीव भाग था उसका एक स्वतंत्र जीवन था और ऐसे निर्दोष जीव की हत्या पाप है तुमने अभी मुझे बचन दिया था कि तुम मात्र अच्छाई के पत्स पर चलोगे और अभी ऐसा घोर पाप करने में तुम्हें तनिक भी संकोच अच्छाई क्या होती है पाप क्या होता है उसका ग्यान कहां दिया आपने तो फिर ध्यान से सुनो धर्म के जो भी विरुद्ध है वो पाप है फिर वचन भंग करना हो अध्वाइक निर्दोष बख्शी का वद्ध हो और ऐसे पाप करने वाने का मित्र मैं कगा भी नहीं मेत्र, मैं भी कहा किसी का शत्रू बनना चाहता हूँ, मुझे तो सबसे बड़ा शत्रू बनना है, महा शत्रू, अजाद शत्रू जिस के हरिदय में अधारम का अंधकार व्याप्त है, वो प्रतम पूज गणेश जी की कोई सीख भला कैसे प्राप्त कर सकता है वचन भंग करना पाप होता यही का था न आपने, तो स्मरण कीजिए, आपने सुर्याज तक में साथ रहने का वचन दिया था मुझे मैं तुम्हारे साथ चलूँगा, आज सुर्याज तक आपने सत्य ही कहा था स्वामी, ऐसा कुटिल कप्ती धुर्थ ना कभी हुआ था और ना ही कभी होगा अभोत अज्यानी हो ना मैं, इसलिए मुझसे ये पाप हो गया, इन्तु आप ही बताईए, यदि आपके मित्र को सबको धीरे-धीरे समझ आता है, तो क्या आप उसका अत्याब कर देंगे? उस पाप से बचने का क्या उपाय है? यह नी समझाएंगे उससे पुचित है, मित्र मित्र का साथ नहीं देना चाता, तो मत रुकिये, जाएए गनेश जी, जब मैंने ये पाप किया है, तो उसके परिनाम का सामना करने का, उपाय भी स्वयम ही जून दूँगा, मैं पाप का फल दंड होता है पाप का फल दंड होता है कि इन तो मित्र मैं डं नहीं पाना जाता, तो इस पाप की डंड से कोई कैसे से रक्षित हो सकता है बताईए न मित्र उसका तो एक ही उपाय है, पाप का प्राश्चित प्राश्चित हाँ, प्राश्चित भंड कुमार, सर्व प्रथम अपने पाप को स्वीकार कर शमयाचना करो, यह प्राश्चित का प्रथम चरण है अर्थार, यदि किसे से पाप हो गया हो, अपनी भूल सवीकार कर, शमा मांग कर उसका प्राश्चित कर ले, तो वो धन का भागी नहीं बनता? हाँ, भूल स्वीकार कर शमयाचना करने से दंड नहीं, शमा दान प्राप्त होता है शमयाचना करने से दंड नहीं, शमा दान प्राप्त होता है कर दो एंट कर दो देल कैंट। शमन आप दिफ शमन मुझे भूल हुई है मैं प्राशित करने के लिए प्रस्तुद हूँ, मुझे शमन कर दीजे मुझे विश्वास नहीं हो रहा कि मेरी प्रत्येक सेख का अनुचित अर्थ ही निकाल लेता है कदाचित इस भंड कुमार को सुधारने का प्रयास करना मेरी भूल थी मित्रा मेरी विचास से भूल मुझे नहीं आप से हुई है देखे मैं तो शमा याचना कर रहा हूँ फिर भी इनाग मुझे शमा करने के लिए त्यार नहीं इसकी दुष्टिता की कोई सीमा भी है द्वा नहीं अच्छा रुकिये मैं एक बार और शमा राचना करता हूँ मुझे अब बहुत भालक से भूल होगी नागदिव इसलिए शान्त हो जाईए मैं तो मात्र एक नहीं देखना चाता था जो जिक्षय मेरे मित्र गनेश जी ने दी है वो उचित है नहीं रिप्या करके मुझे शमा कर दीजे गनेश जी की सीक को सत्य करने हेतू आपको ऐसा करना ही होगा मैंने भूल सविकार कर शमा याचना की है आपसे जिसे निकार कर आप मुझे डंडित नहीं कर सकते हैं तो चलता है कि गनेश जी की सीक को सत्य करने हेतू आपको ऐसा करना ही होगा करना ही होगा कर आप कर आप कर आप मित्र आपने सत्य ही का था पाफ होने पर शमा मांग लो तो शमा दान मिलता है डंड नहीं तो पाफ हो भी जाए तो चलता है कदापी नहीं अपनी इच्छा से किया गया पाप मात्र पाप नहीं आशुरी प्रवरत्ती का परिचय देता है और मुझे नहीं क्या था कि मैं एक मित्र नहीं दुष्टता का ही स्रजन कर रहा हूं मैंने तुम्हें अब तक जो भी शिक्षाय प्रदान की तुमने सभी का विग्री तर्थ समझा जो सर्वधा अनुचित है इसलिए अब मैं प्रस्थान करता हूं कि अब मुझे एसे त्याकर मत जाएए मैं वही सीख रहा हूं जो मैं समझ पा रहा हूं मैं एक ही दीवस में सब कुछ कैसे सीख सकता हूं कुछ भूल तो चलती है ना मित्र आपके भी तो जीवन के आराम में आपसे भी भूल हुई होगी वस्तर के स्थान पाई पशु चर्म सबना कंड़कते हैं रहने के लिए कोई घर नहीं नाम पूछो तो केते सभी नाम मेरे हैं अब अब ऐसी बात करने वाले को भेरुप्या नहीं तो और क्या कहूं और क्या कहूं आराम से ही इसे सब कुछ ग्यात होने पर भी ये अभोध होने का मिध्या प्रदेशन कर रहा है आपने देखा नात किस प्रकार ये गणेशी के अतीर की घटना का उल्लेक कर रहा है आपको तो उन भूलों के बात दी सुधरने का अफसर प्राप्त हुआ होगा उच्जेद सीख प्राप्त हुई होगी आपके माँ दर्शनकिल तो आपकी माता थी आपके पिताश ही थे आपका परिवार था और गरह था और आपके लिए सीखना समझना कटिन कहारा होगा किन्तु मेरे पास आपके अत्रित और कोई भी नहीं है भस्म से एक निट्जन स्थान पर उत्पन हुआ हूँ मैं कदाचित इसलिए दुरुबद्दी से ग्रस्त हूँ किन्तु आपका जुनम तो किसी अत्यान पवित्र स्थान पर हुआ होगा तो ज्यान का स्रोवर होगा अच्छाइका ही सोत्र होगा कि अग्यान की गंगा बहती है जो ब्रह्मान की सभी स्थानों में सरवाधिक पवित्र स्थान है जहां मेरे पिता का निवास है मेरा निवास है कदाचित वहीं जाकर तुम्हें सुबुद्धी प्राप्त होगी कि इसलिए तुम्हें मेरे साथ केलाश ही जाना होगा धन्यवाद मित्र धन्यवाद मुझे अपने साथ केलाश ले जाने के लिए मैंने मनाही लिया आपको भंड कुमार का केलाश में प्रवेश सर्वता अनुचित है ऐसी दुष्टता का प्रतीक केलाश जैसे पावन स्थान में प्रवेश के योग्य नहीं रुको भंड कुमार आपने मुझे क्यों रोक दिया मेत्र क्योंकि मैं तुम्हें सावधान करना चाहता हूं कि यदि केलाश में भी तुमसे कोई त्रुटी हुई तो मैं भी ये भूलने पर विवश हो जाऊंगा कि मैंने ही तुम्हारा स्रिजन कर तुमसे मित्रता स्थापित की है फिर तुम्हारी उस त्रूटी का भीशन परिणाम तुम्हें भूगतना ही होगा और उस परिस्थिती में मैं कुछ नहीं कर सकूँगा आप भी ने तुका था यह महादेव कास्तान है तो यहां कोई भूल, कोई द्रिश्टा कैसे हो सकती है मुझसे किन्ति यदि छोटी से छोटी कर भी बैटू तो मित्रो मान के शमा कर दीजेगा उचित है, उचित है मैं आपको वच्चन देता हूँ यहां मैं आत्यान साफधान रहूंगा मैं कोई भूल नहीं करूँगा, अब तो चलिए अवश्चि यह क्या हुआ, यह कैसी अदृष्च सकती है जिसने मुझे पीछे फिख दिया हूँ, हमारे असूर महानायक वहां प्रवेश करने में इसलिह सफल हुए क्योंकि वे स्वयम गनेश जी के साथ थे किंतु उस पवित्र शकरात्मा कूर्जा से परिपूर्ण कैलाश में प्रवेश करने का अफसर हमें कहां प्राप्त होगा उस कैलाश में हमारा प्रवेश तो वर्जित है हम तीनों को तो यहीं रहकर प्रतिक्षा करनी होगी तो तुम मेरे आहत होने के प्रतिक्षा कर रहे थे बुरू में सूचित नहीं कर सकते थे तो यह है महादेव का निवास केलाश और बुंट कुमार होगा यहां का अब नवी महादेव शमा करना सरल हिर्दय व्यक्तित्व का गुण अवश्य है किन्तु मनश्य को स्वयम के विवेक से ये अवश्य देखना चाहिए कि वो किस प्रकार की भूल को शमा दान दे रहा है यह वही स्थान है जहां पर जगत पिता महादेव बैठ कर संसार के सभी क्रिया कलापों को निर्धारित करते हैं यदि मैंने स्थान गरहन कर लिया तो मैं ही उस शक्ति पर अपना अधिकास सापित कर लोगा बहुत हुआ तुम्हारा ये अनुचित हट भंड कुमार